Welcome to webline Monsta Slayer chapter five. Chapter की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि बॉस एंड को मारकर Yoonjae ने ट्यूटोरियल क्लियर कर लिया होता है। Yoonjae कह रहा होता है कि अब ये ज़्यादा देर तक स्पॉन नहीं रहेगी। क्वीन एंट को मारने के बाद एक स्टार राइज होता है और उसे 250 अचीवमेंट पॉइंट्स मिलते हैं। Yoonjae ये देखकर खुश हो जाता है क्योंकि अब वो ई रैंक से डी रैंक पर पहुंच चुका है और उसे सॉलिडिफाई नाम की एक स्किल भी मिली होती है जिसमें उसकी स्किन के पास एक टफ आर्मर बन जाता है जो कि एनिमी के अटैक से उसे बचाएगा। Yoonjae कह रहा होता है कि आप कितने स्ट्रॉन्ग है, ये आपकी मैजिक स्किल पर डिपेंड करता है एंड आपकी मैजिक स्किल पोर्टलाइज होती है कि आपने कितने मैजिक स्टार गैदर किए हैं। आखिरकार डंजन में आना मेरे लिए अच्छा साबित रहा। फिर Yoonjae केव की ओर देखकर कहता है लेकिन अभी मुझे और आगे जाना है। Yoonjae कह रहा होता है कि इस गेम में स्ट्रेंथ हासिल करने के मेनली तीन रूल हैं। पहला स्टार कलेक्ट करो, फिर स्किल एंड तीसरा आइटम्स। सबसे बेसिक रूल है कि हमें स्टार को कलेक्ट करना है। स्टार को कलेक्ट करने के बाद हमारी स्ट्रेंथ बढ़ जाती है, एजिलिटी बढ़ती है और हमारा डिफेंस मजबूत होता है। जितने ज़्यादा स्टार एक प्लेयर के पास होंगे वो उसे एक इनक्रेडिबल और पावरफुल प्लेयर बना देती है। एंड दूसरी चीज़ है कि हमारे पास मैजिक स्किल होनी चाहिए। बिना किसी मैजिक स्किल के इस गेम को पार करना बहुत ही मुश्किल है। इसी वजह से अगर किसी प्लेयर के पास मैजिक स्किल हो तो वो बहुत ही अच्छे तरीके से मॉन्स्टर पर अटैक कर पाएगा। लेकिन मैजिक स्किल को अचीव करना बहुत ही मुश्किल और बहुत ही हार्ड है। कोई भी रेगुलर और नॉर्मल प्लेयर इसे हासिल नहीं कर सकता। एंड फाइनली तीसरा, हमारे पास आइटम्स होनी चाहिए। आइटम्स एक गेम के अंदर बहुत ही मैटर करती है। ये हमारी स्ट्रेंथ और हमारी मैजिक पावर को इनक्रेडिबली स्ट्रॉन्ग करती है और एनहेंस करती है। इस गेम में ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। Yoonjae तभी स्माइल करता है और कहता है कि मैंने इसे ढूंढ लिया। एंड तभी हम आइटम बॉक्स को देखते हैं जिसमें से काफी ज्यादा रोशनी निकल रही होती है। Yoonjae उस आइटम बॉक्स में से एक आइटम को अपने हाथ में लेता है और कहता है कि ये क्या है। वो चीज़ बहुत ही चमक रही होती है। Yoonjae शॉक्ड रह जाता है लेकिन थोड़ी ही देर में वो हंसने लगता है। Yoonjae कह रहा होता है कि मुझे विश्वास नहीं हो रहा। एंड तभी हम इस तरफ देखते हैं कि दोह्युंग और छोंगयुंग दोनों आ चुके होते हैं। दोह्युंग उन सभी मरी हुई मॉस एंट को देख रहा होता है। अचानक उसे कुछ ठीक नहीं लगता और वो सभी प्लेयर को वहीं पर खड़े रहने को बोलता है। एंड वो आगे जाकर देखता है कि एक बहुत बड़ी मॉन्स्टर टाइप एंट को किसी ने मार दिया होता है और वो सामने Yoonjae को देखता है। अब हम देखते हैं कि Yoonjae और दोह्युंग दोनों आमने सामने होते हैं। Yoonjae ये सोच रहा होता है कि ये लोग इतनी जल्दी यहाँ पर कैसे आ गए, इन लोगों ने इतनी जल्दी डंजन कैसे ढूंढ लिया, ये लोग तो कल आने वाले थे। फिर Yoonjae जोंगयू को देखता है और कहता है शायद इस लड़की की वजह से मैंने सब कुछ बिगाड़ दिया। Yoonjae डायरी की ओर देखकर कहता है कि डायरी में जैसा फ्यूचर लिखा था वो अब बदल चुका है क्योंकि मैं डायरी के हिसाब से नहीं चला। अगर मैं ऐसा नहीं करूंगा तो फ्यूचर बदलता रहेगा। इसका मतलब अब मुझे डायरी पर ट्रस्ट नहीं करना चाहिए। इस तरफ दोह्युंग ये देख रहा होता है कि इस अकेले ने इतने सारे मॉन्स्टर को मार दिया और देखने से लगता है कि ये ज़रा भी नहीं थका। आखिर इतने सारे मॉन्स्टर को इस अकेले ने कैसे मार दिया, आखिर ये कौन है? अगर ऐसे ही चलता रहा तो ये बहुत सारे स्टार गैदर कर लेगा और फिर ये बहुत ही स्ट्रांग बन जाएगा, तो मैं इसे नहीं हरा पाऊंगा, मुझे अभी कुछ करना होगा। दोह्युन बहुत ही गुस्से में होता है और Yoonjae की ओर देख रहा होता है। तभी Yoonjae कहता है जरा साइड में हटोगे, मुझे आगे जाना है। दोनों एक दूसरे की ओर गुस्से से देख रहे होते हैं। फिर दोह्युन कहता है क्यों नहीं, मैं तुम्हें नहीं रोकूंगा। इतना कहकर वो साइड में हट जाता है। Yoonjae के वहां से जाने के बाद जोंगयू कहती है कि तुमने उसे जाने क्यों दिया। दोह्युन कहता है क्या तुम्हें पता नहीं चला, मुझे नहीं पता कि उसने डंजन में क्या ढूंढा है, लेकिन देखने से वो कोई नॉर्मल प्लेयर या फिर एक इडियट बिल्कुल भी नहीं लगता। लेकिन दोह्युन अंदर ही अंदर कह रहा होता है कि मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी, ये मेरा चांस था, मुझे उसे हरा देना चाहिए था और उसके सारे अचीवमेंट पॉइंट्स मेरे हो जाते। मुझे पता है कि मैं इतने सारे मॉन्स्टर को मारकर अचीवमेंट पॉइंट्स गैदर नहीं कर सकता, तो फिर मैं ये करूँगा। इतना कहकर उसके साथ जितने भी अदर प्लेयर जो डंजन में आए होते हैं उन सभी को वो मार डालता है। अब आगे हमें डंजन के बाहर का सीन दिखाया जाता है जहां पर काफी सारे प्लेयर आपस में ही लड़ रहे होते हैं। तभी गेम की तरफ से एक अनाउंसमेंट होता है जिसमें कहा जाता है कि ट्यूटोरियल का सेकंड स्टेज अब क्लियर हो चुका है एंड सेकंड स्टेज को 148 प्लेयर ने सर्वाइव किया है, लेकिन थर्ड स्टेज में सिर्फ 100 प्लेयर ही जाने वाले हैं और वो हम हर प्लेयर के अचीवमेंट पॉइंट के हिसाब से तय करेंगे। एंड ये सुनकर सभी लोग चीखने चिल्लाने लगते हैं और वो बहुत ही डर रहे होते हैं। तभी वो ऊपर देखते हैं तो काले बादल छा जाते हैं। ये देखकर सभी प्लेयर चिल्लाने लगते हैं एंड वहीं पर ही 48 प्लेयर को मार दिया जाता है। अब हम Yoonjae को देखते हैं। जब वो अपनी आंखें खोलता है तब वो खुद को एक बंकर टाइप रूम में देखता है। वहां पर और भी काफी सारे प्लेयर थे जो कि सेकंड स्टेज को सर्वाइव कर चुके थे। Yoonjae उन सभी प्लेयर को देखकर कहता है कि मैंने इन लोगों को पहले कभी नहीं देखा एंड फिर वो दोह्युन के बारे में सोचने लगता है, शायद वो यहाँ पर नहीं है। एंड तभी गेम की तरफ से एक अनाउंसमेंट होता है जिसमें कहा जाता है कि आप सभी प्लेयर ट्यूटोरियल के तीसरे स्टेज में आ चुके हैं एंड सभी प्लेयर के सामने तीन डोर अपीयर हो जाते हैं, जिसमें से पहला डोर रेड होता है। इसमें एक बार में सिर्फ टेन प्लेयर ही अंदर जा सकते हैं एंड रेड डोर के अंदर डिफिकल्टी लेवल बहुत ही हार्ड होने वाला है क्योंकि इसमें मॉन्स्टर काफ़ी ज़्यादा आने वाले हैं और उसे हराना इतना आसान नहीं होगा। एंड दूसरा डोर ब्लू होता है जिसको क्लियर करना बहुत ही इजी है और इस डोर के अंदर डिफिकल्टी लेवल इजी है, मतलब कोई भी इसे आराम से पार कर सकता है। एंड अब फाइनल तीसरा डोर जिसमें सिर्फ एक ही प्लेयर जा पाएगा एंड जो भी वाइट डोर सिलेक्ट करेगा वो अपने आप स्टेज फोर में चला जाएगा। इतना सुनकर सभी प्लेयर जोर से चिल्लाने लगते हैं और एक प्लेयर दौड़ता हुआ जल्दी से वाइट डोर की ओर जाता है और उसे खोलने लगता है, लेकिन वो उस वाइट डोर को खोल नहीं पाता। तभी गेम का प्रोग्राम कहता है कि जिसके सबसे ज़्यादा अचीवमेंट पॉइंट्स होंगे उसके हिसाब से ही वन बाय वन सभी प्लेयर अपना डोर सिलेक्ट करेंगे। सबसे पहले किम Yoonjae, आप अपना डोर सिलेक्ट कीजिए, आपको किस डोर में जाना है। ये सुनकर सभी प्लेयर आर्ग्यूमेंट करने लगते हैं कि अचीवमेंट पॉइंट के हिसाब से सिलेक्ट किया जाएगा, ये तो फेयर नहीं है। एंड तभी सभी लोग Yoonjae की ओर देखने लगते हैं जो कि बहुत ही शांत और चुप होता है, कुछ भी बोल नहीं रहा होता। सभी लोग Yoonjae को देखकर कहते हैं कि इस प्लेयर को तो मैंने पहले देखा है। इस तरफ Yoonjae सोच रहा होता है कि उसे कौन से डोर को सिलेक्ट करना चाहिए। इसी तरह Monsta Slayer का चैप्टर फाइव यहीं पे फिनिश होता है। अगर आपको जानना है कि Yoonjae कौन सा डोर सिलेक्ट करेगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखना। मैं मिलूंगा आपसे कल साढ़े छः बजे। Bye bye.